So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेके आई हूँ वो है आपकी marriage के रिगार्डिंग। सो Apki Shadi किस पर्सन से होगी, कैसे होंगे वो, कि उनका बिहेवियर कैसा रहेगा आपके साथ आफ्टर marriage, या आपकी love marriage, अरेंज marriage होगी। इस रीडिंग में जो भी एनर्जीज आएंगी, जो भी मुझे मैसेजेस आएंगे, मैं आपको देने की कोशिश करूंगी। ओके, कब तक आपकी शादी होगी ये भी मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी। ओके, एंड में। सो गाइस, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो फर्स्ट पाइल यहाँ पे सन कार्ड है और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो फर्स्ट पाइल आपके लिए है। सेकेंड पाइल यहाँ पे है ten of cups card, sorry ten of pentacles card. Okay, और I think ten of cups की भी यहाँ पे एनर्जीज हो सकती हैं। सो आपकी डेट ऑफ बर्थ पॉज करके जूम आउट करके आप चूज कर लीजिएगा। ओके, और अगर आप गाइस न्यू हो तो ऑफ कोर्स चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो स्टार्ट है गाइस आपकी रीडिंग को फर्स्ट पाइल से। सो गाइस, यहाँ पे आपके लिए first pile the sun card है और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 2 11 5 15 9 3 17 7 21 13 19 25 23 और 27 और 29 में से आती है तो आपके लिए फर्स्ट पाइल थी। तो देख लेते हैं आपकी marriage किस पर्सन से होगी, कब तक होगी। ओके, अभी और कितना समय आपके लिए बाकी है, क्या 2024 से पहले आपकी शादी हो जाएगी या नहीं, है ना? तो ये मतलब आपका रिश्ता हो जाएगा या नहीं, मतलब शादी हो जाएगी या नहीं, तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग कर रहे हैं। सो मतलब 2024 ख़त्म होने से पहले पहले क्या आपकी marriage हो जाएगी या नहीं। ओके, सो आज ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। ओके, सो गाइज, अगर marriage होनी होती है ना वो तो फिर 10 दिन में भी हो जाती है, कई बार 20 दिन में भी हो ही जाती है, 1 मंथ डाल लो बीच में तो वो भी हो ही जाती हैं, है ना। तो एनीवेज, यहाँ पे सन कार्ड की एनर्जी है फर्स्ट पाइल आपके लिए। आई थिंक ये जो भी पर्सन है आपके, ये बहुत ही ज़्यादा हैप्पी गो लकी पर्सन है। ओके, बहुत इंजॉय करना पस, पसंद है इस पर्सन को। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है वाइस वर्सा एनर्जीज भी हो सकते हैं। सो अपने साथ भी अटैच करके देखिएगा, कुछ मैसेजेस आपके लिए भी होंगे। ओके, सन ऐसी जगह पे रहते होंगे जहाँ पे गर्मी बहुत होगी। I think ऐसी एनर्जीज मुझे दिख रही हो कि लाइक नॉर्थ साइड है, ठीक है, साउथ साइड भी बहुत गर्मी पड़ती है, बट हाँ नॉर्थ साइड भी पड़ती है। ऑफ कोर्स यहाँ पे uh, मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन यहाँ पे बहुत चाइल्ड लाइक नेचर के होते हैं या अपने घर में सबसे छोटे होते हैं। अगर बड़े भी हैं तो इनको बहुत लाड प्यार से पाला गया है, ठीक है, ऐसी कुछ एनर्जीज दिख रही हैं। marriage तो इसी पर्सन से ही होगी, ओके। और ऑल्सो मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस ये पर्सन कोई अथॉरिटेटिव पोजीशन पे हो सकते हैं या फिर इनकी फैमिली कोई अथॉरिटेटिव पोजीशंस पे हो सकती है, ओके। सो ऐसी कुछ एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं सन कार्ड से। लियो साइन इनके लिए इंपॉर्टेंट होता है, सिंह राशि इनके लिए इंपॉर्टेंट होती है आपके लिए, ओके। सो यस ये एनर्जीज आपके लिए यहाँ पे आई हैं गाइस। सो टैरोट के थ्रू आपके लिए देख लेते हैं सबसे पहले कि क्या एनर्जीज आ रही हैं, किस किस पर्सन से आपकी marriage होगी, ओके। कौन है ये पर्सन जिनसे आपकी शादी होगी गाइस। सो देख लेते हैं यहाँ से, ओके। बाकी guys thank you so much जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग्स ली हैं, एंड I hope आपको आपकी रीडिंग्स पसंद आई हो, है ना। सो, यहाँ पे गाइस सबसे पहला कार्ड है स्टार और सेकंड कार्ड है यहाँ पे फूल कार्ड। सो बहुत अच्छी एनर्जीज आ रही हैं, पॉजिटिव एनर्जीज हैं यहाँ पे। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड भी आ ही चुका है, three of wands, okay, nine of pentacles, nine of swords, दो नाइन की एनर्जीज आपकी रीडिंग में आई हुई हैं, ओके। सो यहाँ पे आपके लिए और है knight of swords card, bottom of the deck. यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल्स है, मिडिल ऑफ द डेक है, यहाँ पे ace of pentacles, amazing energies हैं गाइस, ओके। सो जो भी फैमिली से होंगे आपके पार्टनर, ये बहुत रिच अबंडेंट फैमिली से होने वाले हैं आपके पार्टनर, ओके। और ये पर्सन खुद भी इंडिपेंडेंट है, ओके। I think आप सैड हो थोड़ा, आपकी marriage नहीं हो पा रही है। I think आप बहुत ज़्यादा आपकी रातों की नींद उड़ रखी है, आपकी एज बढ़ रही है, सो आप बहुत स्ट्रेस्ड आउट हो, आपकी फैमिलीज बहुत ज़्यादा आपको मतलब होता है ना आपके ऊपर लाइक दबाव डाला जा रहा है थोड़ा, है ना, कि यस आप शादी करो, जल्दी करो, कब क्यों नहीं कर रहे हो, कब करोगे, कब तक अपने करियर के ऊपर फोकस करते रहोगे। आप अपने करियर के ऊपर फोकस कर रहे हो हंड्रेड परसेंट मुझे दिख रहा है, ओके। पर हाँ आपकी फैमिलीज आपको कह रही हैं कि शादी करो, अब एज बढ़ रही है, ओके। सो यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है कि कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा आप फ्रीडम चाहते हो, दैट्स द रीज़न आप नहीं कर पा रहे हो शादी। आपको अपनी फ्रीडम पसंद है, ठीक है, आप फ्रीडम लवर हो, ओके। और आपको लगता है कि आपकी फ्रीडम यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी अगर आपकी शादी हो जाएगी, ओके। एंड आप आई थिंक सोलो ट्रैवल्स करना पसंद करते हो, तो आपको ये है कि जो मेरी इच्छाएं हैं क्या वो पूरी कर पाएंगे या नहीं मेरे पार्टनर, क्या आप उनके पास मतलब होता है ना उनकी वही विशेस हैं या नहीं, ठीक है, कि अगर मुझे ट्रैवल करना पसंद है क्या उनको ट्रैवल करना पसंद है या नहीं, क्या वो मेरे साथ ट्रैवल करेंगे या नहीं। तो ये जो स्ट्रेस आपके अंदर है वो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ। और ऑफ कोर्स मुझे ऐसा भी लग रहा है जो गर्ल्स हैं उनको अपने घर के बारे में स्ट्रेस है कि यस मैं इसको छोड़ के जाऊँगी, तो कुछ ना कुछ यहाँ पे टेंशन्स हैं आपके माइंड में, ओके। और हाँ, आप बहुत वेट कर रहे हो तो आपका ये वेट बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। I think nine months to nine weeks के समय, मतलब मुझे ऐसा भी लग रहा है कि yes nine days nine weeks, okay, nine weeks का टाइम भी आपके लिए दिख रहा है। वैसे भी दिसंबर तक अभी नाइन वीक्स पड़े ही हैं आई थिंक, है ना? नहीं, नाइन वीक्स नहीं है, eight weeks I think, nine weeks he I think, है ना। ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के स्टार्टिंग में आपकी marriage हो सकती है, ओके। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में मुझे यहाँ पे चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं आपके लिए, ओके, आपकी marriage होते हुए। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में वैसे भी दो मंथ ही रह गए हैं, अभी आज ट्वेंटी नाइन्थ है तो ऑफकोर्स दो दिन तो अक्टूबर में ही ख़त्म होने में रह गए हैं। सो आई थिंक आप यहाँ पे अपनी इच्छाएँ पूरी करना चाहते हो, अपनी आपकी विशेज़ हैं। आई थिंक आपको ट्रैवल करना पसंद है, आपको मतलब ज़्यादा वेट करना पसंद नहीं है, तो आपको अगर कोई वेट करवाएगा तो आपको वहाँ पे हर्ट हो सकता है। लाइक ऐसी चीज़ें आपके माइंड में, छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं आई थिंक कि क्या मैं शादी करूँ या ना। तो दो हज़ार चौबीस से पहले आपकी शादी हो जाएगी या नहीं, तो आई थिंक मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा है। अभी एक साल लग रहा है, मुझे दिख रहा है कि नेक्स्ट ईयर के नाइन्थ मंथ तक भी दिख रहा है। बाकी हम एंड में देखेंगे टाइमिंग, ओके, एग्जैक्टली जो मुझे दिखेगी, ओके। बट हाँ, यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना वो बहुत ज़्यादा सेविंग्स करना पसंद करते हैं, उनके पास सेविंग्स हैं भी उनकी, ठीक है, तो उनके बैंक अकाउंट में होंगी, उनका बैंक अकाउंट बहुत अच्छे से मतलब फुल हो रखा है, ठीक है, मतलब इतना वो कैपेबल हैं कि इतना अर्न कर रहे हैं कि यस उनके बैंक अकाउंट में है money, ओके। तो आपको बहुत सारे गिफ्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं आपके इन लॉज की तरफ से, आपके पार्टनर की तरफ से आफ्टर marriage या बिफोर marriage भी, ओके। या आप दोनों ही एकदम से मिलोगे, ठीक है, अनएक्सपेक्टेडली यहाँ पे आप दोनों की मीटिंग हो सकती है, या फिर आपकी फैमिली वालों की बात हो जाए अगर अरेंज marriage कर रहे हैं। बट यहाँ पे मुझे अपनी इच्छा के मुताबिक शादी दिख रही हो, ओके, विश के मुताबिक, ओके। आई थिंक आप इंडिपेंडेंट हो इस टाइम, अगर आप नहीं हो तो वैसे तो मुझे इंडिपेंडेंट दिख रहे हो आप, तो आप यहाँ पे अपनी इच्छा के अनुसार ही marriage करना चाहते हो, ओके। और यहाँ पे आपके पास फर बेबी भी हो सकता है, या अडॉप्ट कर लोगे आप आफ्टर marriage, या अभी है आपके पास, ओके। तो एक्वेरियस साइन, एरीज साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट राशियाँ दिख रही हैं मुझे। और यस, आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है गाइज, आपके पार्टनर विद इन नाइन डेज भी हो सकता है, nine weeks, okay, to nine months, okay. तो ये समय हो सकता है कि आपके पार्टनर आपकी तरफ आ जाए, ओके। नाइन आवर्स भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है, कहीं ना कहीं आपसे आपको प्रपोजल आए, आप उनको हेलो हाय हो जाए, मतलब अगर ऑनलाइन भी होनी हो।
तो वैसा भी दिख रहा है, या नौ घंटों के अंदर अंदर आपके घर में कोई रिश्ता आए और बातचीत होना स्टार्ट हो जाए। सो ऐसा भी कुछ चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं। बाकी it's a general reading, so keep an open mind. आपसे जितना भी रेजोनेट हो उतना ही लीजिएगा, ओके। बाकी मैसेजेस किसी और के लिए होंगे। सो यहाँ पे गाइज ऐसा भी दिख रहा है कहीं ना कहीं। सो, आपके जो पर्सन है ना उसको अपने कंफर्ट जोन में रहना पसंद है, ठीक है। वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आ सकते हैं। सो, आपको उनके कंफर्ट जोन में ही रखना होगा उनको। सो, तभी वो आएंगे या आप तभी जाओगे जब वो आपके कंफर्ट जोन में आ, मतलब आपको कंफर्ट जोन में रहने देंगे। मतलब ऐसी कुछ यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं, ओके। मतलब कंफर्ट जोन होता है कि मुझे प्यार प्यार से बातें करो, लड़ाई झगड़ा नहीं करना, वो आप उनका कंफर्ट जोन है, ठीक है। और आपके साथ उनकी फ़ाइट हो रही है तो वो उनका कंफर्ट जोन से उनको अगर बाहर आने के लिए कहते हैं तो वो उनको पसंद नहीं है, ठीक है। तो ऐसा I think हो सकता है, मतलब कोई और एग्जांपल भी हो सकता है, ये जस्ट मैंने एग्जांपल के रूप में बोला। सो यहाँ से क्या एनर्जीज दिख रही है, okay. So first chakra archangel Michael है यहाँ पे, बहुत इंट्यूटिव हैं, बहुत सेक्सुअली एक्टिव भी दिख रहे हैं आपके पार्टनर के, आपकी तरह बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव भी दिख रहे हैं, ओके। एंड ऑल्सो इनका यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है अगर बॉय है तो जिम लवर है, अगर गर्ल है तो भी जिम लवर हो सकती है, या बहुत हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी यहाँ पे हो सकते हैं आपके पार्टनर के। और यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है उनके इस सिक्स पैक्स हो सकते हैं, एट पैक्स, सिक्स तो दिख ही रहे हैं, ओके। यहाँ पे ऐसी कुछ एनर्जीज इनकी दिख रही हैं, ओके। आर्केंजल माइकल गाइज इलेवन इलेवन को भी शो करते हैं। मैं अभी इलेवन इलेवन बोल ही रही थी, ये कार्ड आ गया, ठीक है। तो I think यहाँ पे आपके पर्सन ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, या फिर ट्विन फ्लेम नहीं तो गाइज सोलमेट तो हो ही सकते हैं, ठीक है। कार्मिक नहीं बोलूँगी बट सोलमेट हैं ये पर्सन, ओके। और ये पर्सन आपकी ना लाइफ में इम्बैलेंस जो हो रखा है उसको बैलेंस में करने के लिए ही आ रहे हैं, ओके। यहाँ पे एक्शन कार्ड है, एक्शन लेते हुए आप लोग दिख रहे हो अपनी ज़िंदगी में, ओके। आपको कहा भी जा रहा है एक्शन लीजिए, ओके, अपनी ज़िंदगी में, एंड आपकी लाइफ में ग्रोथ लेके आएंगे ये पर्सन। आप दोनों ही साथ में मिलके कोई ना कोई वर्क स्टार्ट कर सकते हो, कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, ये भी एनर्जीज मुझे फील हो रही है, ओके। मतलब कोई लेगेसी क्रिएट करके जाने वाला है, ऐसा कुछ फील हो रहा है मुझे, ओके। लेकिन होता ना आपके पास पे, आपके फैमिली के पास कोई घर नहीं था बट आपने घर वो बाय किया अपने लिए, ठीक है। सो ऐसे ही कुछ यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं, आपके पार्टनर ऐसा आपके साथ हेल्प करके करेंगे, आप दोनों साथ में घर लो ले लोगे, ठीक है, विदाउट कोई लोन या ऐसा कुछ हो सकता है, मतलब जो स्पेशल हो कुछ, है ना, किसी ने किया ही नहीं आपकी फैमिली में ऐसा। तो हर्ट है यहाँ पे, कहीं ना कहीं अकेलापन भी है कुछ, ठीक है, कहीं ना कहीं हर्ट भी है यहाँ पे, फाइट्स हो सकती हैं, कहीं ना कहीं कोई ऐसी बातें हो सकती हैं जो आप नहीं चाहते थे वो हो, सो ऐसा कुछ यहाँ पे दिख रहा है, या हर्ट ऐसे भी हो सकता है, या पास्ट लाइफ के हर्ट्स हो सकते हैं, या पिछले जन्म का या इसी जन्म में पास्ट का हर्ट हो सकता है। ओके, तो यस, मतलब कुछ रिलेशनशिप में आपको हर्ट हुआ पास्ट में, उससे आप हील भी हो रहे हो इस रिलेशनशिप के थ्रू। एंड यस, आपकी हैप्पी फैमिली दिख रही है, आप लोग बहुत अच्छी फैमिली अपनी क्रिएट कर लोगे, स्मॉल सी छोटी सी फैमिली। ओके, एंड आपका जो थ्रोट चक्र है वो बहुत एक्टिव दिख रहा है गाइस, आपकी इंट्यूशन बहुत हाई है, यहाँ पे आपका थ्रोट चक्र बहुत एक्टिव है। आप यहाँ पे बहुत अच्छे से बोल पा रहे हो, बहुत अच्छे से मोटिवेशन दे पा रहे हो लोगों को, और लोग आपको मोटिवेट कर रहे हैं। सो थ्रोट चक्रा की यहाँ पे एनर्जीज दिख रहे हैं। ओके, और यहाँ पे आपका जो थर्ड आई चक्रा है या फिर आपके पार्टनर का थ्रोट चक्रा बहुत एक्टिव हो सकता है, वो एक इन्फ्लुएंसर हो सकता है, वो एक मोटिवेटर हो सकते हैं, सोशल मीडिया ऐप्स पे हो सकते हैं जिसके थ्रू वो अपना अर्न कर रहे हैं या बोलते हैं या कुछ ऐसा कुछ, ठीक है। सो यस, यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है सिक्स चक्रा आर्केंजल मेटाट्रॉन से कि यस, वो पर्सन जो भी है उसका सिक्स सेंस, सिक्स सेंस बहुत अच्छा है। अगर वो गर्ल है तो उसका तो नॉर्मली वैसे ही सिक्स सेंस बहुत अच्छा होगा, अगर बॉय है तो भी यहाँ पे ये एनर्जीज दिख रही हैं मुझे। ओके, सो यस, गाइडेंस मैं देख लेती हूँ आपकी शादी किस पर्सन से होगी। बाकी उससे पहले थर्टी नाइन नंबर्स इंपॉर्टेंट जो हैं वो बता दूँ। Thirty nine, twelve, three, four, thirty five, eight, यहाँ पे सेवनटीन भी है, नाइन भी है, और ऑल्सो गाइज यहाँ पे फोर्टी है या फोर है या eight eight, triple eight number भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। ओके, सो यहाँ से क्या गाइडेंस है आपके लिए। ओके, सो गाइज यहाँ पे लेडी नाडा आई हैं, सो ये शो कर रही हैं कहीं ना कहीं हार्ट अवेकनिंग होते हुए दिख रही है आपकी। ओके, सो आपको कहा जा रहा है awaken to acceptance and divine love. So अपने आप को एक्सेप्ट करना, मतलब होता है ना, अपनी चीज़ों को एक्सेप्ट करना सीखो, अवेकन करो, अपने माइंड को अवेकन करवाओ, एंड आपको डिवाइन लव प्रोवाइड किया जा रहा है यहाँ पे। ओके, उसके ऊपर फोकस करो। Give and receive in balance. So then लेन जो है प्यार का वो बैलेंस में करो, चाहे प्यार का है, चाहे पैसे का है, चाहे केयर का है। ओके, then लेन है जो वो हिसाब में करो, बिकॉज यहाँ पे वही कहा जा रहा है give and receive in balance. Okay, and master Jesus आए हैं यहाँ पे, वो शो कर रहे हैं कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में फॉरगिवनेस uh, आपको प्रोवाइड की जा रही है। You are on the path of love, light and forgiveness. Father healing is possible at this time. अगर आपके फादर से आपकी नहीं बनती है तो ये पॉसिबल है कि आप उनकी हीलिंग हो पाए बहुत अच्छे से। ओके, वो रिलैक्स हो पाए बहुत अच्छे से। एंड यस, आपकी जो लव, लाइट एंड फॉरगिवनेस की एनर्जीज है, मतलब आपको कहा जा रहा है इस पाथ पे आप चल रहे हो। ओके, तो इसके ऊपर फोकस ज़्यादा करना है, फॉरगिव करना सीखो, लोगों को माफ़ करना सीखो। ओके, एंड यहाँ पे ग्रीन तारा माँ आई है, तो ये इनका मंत्र होता है गाइस marriage के रिगार्डिंग ही, तभी ये आई हैं क्योंकि marriage के रिगार्डिंग इनका एक मंत्र भी है। मतलब आपको बस, आपको अगर बहुत सारे लोगों को तो आता होगा है ना, बट हाँ अगर जिनको नहीं आता है तो यहाँ पे ग्रीन तारा माँ का मंत्र होता है ओम तारा तू तारा तूरे सोहम। ओके, सो ऐसा मा-, अ, मतलब आप मंत्र इसको 108 टाइम आप डेली कर सकते हो, या मतलब आप 51 टाइम्स कर सकते हो, या फिर 21 टाइम या 11 टाइम। ओके, जब भी आपको टाइम मिले। सो आपको ग्रीन तारा माँ प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही हैं बहुत अच्छे से, सुप्रीम प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड की जा रही है। Okay, and you are protected, cords are being cut, cords आपकी लाइफ से कट की जा रही हैं। और आपको यहाँ पे कहा जा रहा है move beyond limitations, trust. So limitations के बियॉन्डली मूव करने की कोशिश करोगे एंड विश्वास रखो यूनिवर्स के ऊपर, सब कुछ अच्छा होगा, अच्छे से हो जाएगा। ओके, मेलचिडेक है यहाँ पे, हायर लर्निंग की एनर्जीज हैं। सो यस, आई थिंक आपके पार्टनर जो हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हैं आपको लेके, बहुत ज़्यादा एजुकेटेड पर्सन दिख रहे हैं। ओके, ये आप हो सकते हो, वाइस वर्सा एनर्जीज हो सकते हैं, या फिर दोनों ही ऐसे हो सकते हो। एंड ऑल्सो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है आप लर्न करते हो एक्सपीरियंसेस के थ्रू। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे आपको ये भी गाइड किया जा रहा है एक तरह से, more inner studies now required further progress. Okay, so आपको और इनर स्टडी, अ, करनी चाहिए चीज़ों के ऊपर। ओके, सो that आपकी लाइफ में फर्दरली आप सक्सेस कर पाओ इजीली। ओके, चीज़ों मतलब चीज़ों को लेके। ओके, सो यहाँ पे है धर्मा, सॉरी डेजवाल खुल, धर्मा अनफोल्डिंग। सो आपको यहाँ पे अगेन वही चीज़ कही जा रही है कि आप एक पाथ पे हो, एक, एक मतलब आपका रास्ता है, एक आपकी डेस्टिनी है, वहाँ तक आपको पहुँचना है, बट हाँ वो एक रास्ते के थ्रू ही जा सकते हो आप। सो यहाँ पे वही चीज़ बोली जा रही है, remember that you are on the path, take one step at a time to happiness. So guys एक एक कदम फूक के चलो। ओके, एंड यस एक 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 टाइम पे एक ही कदम लो। ओके, यहाँ पे आपको यही एनर्जीज दी जा रही हैं। ओके, सो यस मैं लास्ट में देख लेती हूँ क्या 2024 से पहले आपकी marriage हो जाएगी या रिश्ता हो जाएगा या नहीं। ओके, अगर तो गाइस 9 वीक्स में हो गया, 9 डेज 9 वीक्स में कोई रिश्ता वगैरह हो गया आपका तो बहुत अच्छी बात है, हो जाएगी शादी। ओके, अगर, अ, नहीं हुआ तो गाइस ऑफ कोर्स डिले हो सकती है। तो यहाँ पे गाइस आपके लिए क्या एनर्जीज हैं, डेथ कार्ड है, transformation, change. Okay okay, son of pentacles है, सो गाइस यहाँ पे थोड़ा समय लग रहा है ओके नेक्स्ट मंथ एट्थ और नाइन्थ मंथ इंपॉर्टेंट हो सकते हैं या अभी से अभी आठ से नौ हफ्ते यहाँ पे दिख रहे हैं ओके और यहाँ पे दो साल का समय भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है या दो महीने कम से कम ओके मतलब ये जो दिसंबर निकल जाए उसके बाद जनवरी में आपकी marriage हो सकती है। सो ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं ओके और फरवरी में आपकी या जनवरी में आपकी marriage हो सकती है चांसेस हैं यहाँ पे ओके एंड ऑल्सो गाइस यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में आएगी जिसके थ्रू आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं बहुत सारी यहाँ पे एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए ओके सो एनीवेज गाइस अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev Radhe Radhe God bless you everyone take care bye guys so hello everyone guys Har Har Mahadev Radhe Radhe कैसे आप सभी लोग? सेकंड पाइल गाइस जिनकी भी date of birth one six eighteen four twenty two fourteen sixteen twelve ten twenty four twenty six eight twenty eight thirty twenty या फिर थर्टी वन में से आती है तो आपके लिए सेकंड पाइल थी ओके या फिर आपने टेन ऑफ पेंटिकल्स पाइल को मतलब कार्ड को चूज़ किया है ओके तो देख लेते हैं क्या आपकी शादी इस साल हो पाएगी या नहीं ट्वेंटी ट्वेंटी फोर ख़त्म होने से पहले ओके मतलब या फिर कोई रिश्ता आ जाएगा आपका रोका हो जाएगा सो या एंगेजमेंट या किस कुछ भी आप बोल सकते हो इसको ठीक है? क्या 2024 से पहले पहले आपकी शादी हो जाएगी या नहीं ओके और अगर नहीं होगी तो कितना और समय लगेगा ठीक है? सो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग कर रहे हैं। सो, यहाँ पे गाइस आप जो टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आपके लिए मेन एनर्जीज बन के आया है वो यहाँ शो कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी marriage यहाँ पे दिख रही है। हाँ जी बहुत अच्छी फैमिली में आपकी marriage दिख रही है ओके रिच अबंडेंट फैमिली मतलब जिनका पेट भरा हुआ है ऐसे लोगों में की लाइफ में आप जाने वाले हो ठीक है? ऐसी फैमिली में आप लोग एंटर करने वाले हो ओके ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं और बहुत हैप्पी फैमिली है ये okay happy go lucky people हैं ये ओके एंड इनके पास डॉग्स हो सकते हैं डॉग्स या फिर एक डॉग तो पक्का ही होगा ओके और या इनके घर के आसपास ज़रूर होगा उसको ये खाना वगैरह देते होंगे ठीक है? अगर इनका कुछ मतलब खुद पेट नहीं रखा हुआ है इन्होंने ओके एंड यस ये कोई सिटी एरिया में दिख रहे हो कि सिटी एरिया से हो सकते हैं ठीक है? कोई शहर से लाइक नगरी से हो सकते हैं या फिर आ, मतलब कहीं से भी हो सकता है बट हाँ वो सिटी टाइप एरिया होगा इनका ठीक है? और यहाँ पे आ, मुझे ऐसा दिख रहा है कि अर्थ साइन के पीपल लोग मतलब हो सकते हैं आपके पार्टनर हो अर्थ साइन के उनके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में अर्थ साइन ज़रूर आता होगा। Means Taurus Virgo Capricorn okay ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। ऑल्सो यहाँ पे मुझे जो दिख रहा है वो ये है कि आपके जो पार्टनर है वो फैमिली पर्सन है ओके मतलब उनको घर वालों के साथ रहना पसंद है फैमिली के साथ रहना पसंद है एंजॉय करते हैं वो उस कंपनी को या फिर लोगों के साथ मतलब अगर अपनी फैमिली नहीं तो लोगों के साथ घिरे रहना पसंद करते हैं ठीक है?
लाइक अगर कहीं भी किसी रिलेटिव के यहाँ गए तो वहाँ पे भी फैमिली के अंदर बैठेंगे, ये अकेले बैठना पसंद नहीं करते हैं। ओके, बहुत लाइक होता है ना गॉसिप करने वाले पीपल लग रहे हैं ये। ओके, एंड ऑल्सो आपके पार्टनर भी। एंड यस, मुझे अभी फील हुआ कि आपके जो पार्टनर हैं उनके फैमिली जो है वो वेल नोन फैमिली होगी, ठीक है। uh, मतलब उनको जानते होंगे, लाइक वो सिटी में जानते होंगे लोग बहुत, उनको मान्यता होगी उनकी, कोई उन मतलब कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट पीपल हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ इनके घर में हो सकती हैं, चाहे वो सोशल मीडिया ऐप्स के थ्रू बने हैं, चाहे वो जैसे भी गवर्नमेंट जॉब्स अथॉरिटेटिव पोजीशंस पे जाके बने हैं। ओके, बिजनेसमैन लोग हैं, तो मतलब कैसे भी करके, बट हाँ इनका नाम होगा। सो, यहाँ पे हर्मिट कार्ड की एनर्जीज हैं। Okay, first pile, sorry first card आपके लिए, सेकंड पाइल। यहाँ पे सन कार्ड के एनर्जीज आ चुके हैं। सो फर्स्ट पाइल भी आप देख सकते हो क्योंकि यहाँ पे मैंने फर्स्ट पाइल बोला और फर्स्ट पाइल का ही मेन एनर्जीज जो सन है वही यहाँ पे आके बैठ गया है। तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन है कि फर्स्ट पाइल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी एनर्जीज को ज़रूर चेकआउट करना। I think आपके पार्टनर के हो सकते हैं या फिर मतलब कैसे भी करके। ओके, सो यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स है, सन कार्ड है, सिक्स ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज है। ओके जी, द जस्टिस और लास्ट कार्ड है आपके लिए the judgement. Wow, justice and judgement card दोनों ही एक साथ आए हैं। Bottom of deck the page of wands और मिडिल एनर्जीज हैं यहाँ पे five of wands. Okay, so I think guys यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपकी शादी बहुत नॉर्मल वे में तो नहीं होने वाली है। ओके, मतलब यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि यस आपकी जो marriage है वो मतलब होता है ना आपके जो पार्टनर हैं उनके साथ या तो कोई ना कोई डिफरेंस है आपका, या कुछ ना कुछ तो यहाँ पे चीज़ें हैं जिसकी वजह से फ़ाइट वगैरह होना शादी से पहले, या आप दोनों में ही नहीं बन रही है, या फैमिलीज़ के रिश्ते बनने में ही बहुत कठिनाइयाँ आएंगी। बट हाँ, आफ्टर इन द एंड मतलब आपकी शादी यहाँ पे दिख रही है मुझे, marriage आपकी ही होगी ओके उनके साथ। और यहाँ पे वो पर्सन आपको गिफ्ट्स भी देंगे या आप उनको गिफ्ट देने वाले हो, ठीक है। गिफ्टिंग नेचर इस पर्सन का मुझे दिख रहा है। ओके, आपको वो बहुत गिफ्ट्स देंगे और यस आप भी उनको बहुत सारे गिफ्ट्स दोगे। तो यहाँ पे ये भी एनर्जी है कि आपको जस्टिस मिलेगा गाइस। आपने क्या पता मुझे क्या क्या हार्ड वर्क किया है अपनी ज़िंदगी में। अगर आप बहुत हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी हो ना गाइस, तो आपको जो हार्ड वर्क आपने इस टाइम किया है ना उसका फल आपको फ्यूचर में इस पर्सन के थ्रू मिलेगा। ओके, ये पर्सन आपको बहुत अच्छे से रखने वाले हैं, इस पर्सन की अर्निंग्स बहुत अच्छी होंगी जिसके थ्रू आपको भी अच्छी लाइफस्टाइल मिलेगा। ओके, और यस मतलब मुझे यहाँ पे बहुत अच्छी डिसेंट फैमिली यहाँ पे दिख रहा है, बहुत अच्छी फैमिली, इंजॉय करोगे आप इस फैमिली के साथ। ओके, सो ऐसे ही यहाँ पे चीज़ें दिख रही हैं। और जजमेंट जब आपको मिलेगी तभी आपकी marriage होगी। ओके, जजमेंट के अलावा यहाँ पे नहीं दिख रही marriage. और ये पर्सन बहुत रिच अबंडेंट फैमिली से हैं और ख़ुद भी बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं, यहाँ पे यही दिख रहा है मुझे। ओके, और सन कार्ड की एनर्जी शो कर रही है कि कहीं ना कहीं हैप्पी फैमिली है, हैप्पी गो लकी पर्सन आपके हैं और जॉयफुल नेचर इस पर्सन का हो सकता है। अ, अकेले रहना कहीं ना कहीं इस पर्सन को, मैंने यहाँ पे तो बोला था कि इसको अकेले रहना पस-, नहीं पसंद है, बट अगर इनको लगता है कि मेरी पीस यहाँ पे खो रही है, मैं शांत नहीं रह पा रहा हूँ, शांति मुझे नहीं मिल रही है, तब ये पीस को ढूंढते हैं, शांति को ढूंढते हैं और ऑल्सो होप है इनके मन में कि ये सब कुछ सही होगा। I think ये फेमस होना चाहते हैं ये पर्सन, ओके, नेम फेम पाना चाहते हैं ये पर्सन, इस वजह से ये चीज़ें हो सकती हैं कि इस चीज़ को वर्कआउट करने के लिए ये सब चीज़ें की जा रही हैं, ओके। और लियो साइन आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, लिब्रा साइन, सेजिटेरियस, बाकी यहाँ पे सभी के सभी साइंस है, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, okay. Air sign नहीं है बट हाँ लिब्रा है यहाँ पे, ओके, लिब्रा राशि यहाँ पे है तो डेफिनेटली एयर साइन भी यहाँ पे बैठा है। सो सो गाइस यहाँ पे I think आपके जो सारे एलिमेंट हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेंगे इस टाइम पे। फाइनेंशियली भी अबंडेंट यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं इस पर्सन की। uh, बहुत पैशनेट पर्सन है आपके लिए, ठीक है। ये पर्सन मतलब बहुत चाइल्ड लाइक नेचर हो सकता है इस पर्सन का, थोड़े इमेच्योर रहेंगे ये person, okay. But yes with with time ये पर्सन चेंज लाएंगे अपने एनर्जीज में। एंड यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है कि ये जब ये पर्सन आएंगे ना आपकी ज़िंदगी में गाइस, तब यहाँ पे आपकी लाइफ में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी एंड आप उसको कैसे ग्रैब करोगे नहीं करोगे वो आपके ऊपर है। एंड बट हाँ यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस आपकी ज़िंदगी में मुझे ऐसा लग रहा है कि यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं है ये चीज़ कि हाँ आपके पार्टनर आपसे एज में बड़े हो सकते हैं या आपसे छोटे हो सकते हैं, मतलब विद डिफरेंस यहाँ पे थोड़ा होगा छः सात साल का, तो ये डिफरेंस मुझे दिख रहा है। मतलब मतलब बट हाँ ये है कि ये जनरल रीडिंग है guys, okay. So keep an open mind, आपसे जितना भी रेजोनेट हो उतना ही लीजिएगा, ओके। सो देख लेते हैं और क्या एनर्जीज आपके लिए आ रही हैं। ओके सो गाइस ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा अच्छी फैमिली से हैं और यस आप भी मुझे अभी दिख रहे हो कि यस आप भी फाइनेंशियली बहुत इंडिपेंडेंट हो कि अपनी फाइनेंशियल आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी दिख रही है यहाँ पे मुझे, ओके। आप बहुत इंट्यूटिव दिख रहे हो मुझे यहाँ पे और ऑल्सो मुझे ऐसा भी दिख रहा है आपके पास कोई ना कोई पोजीशन तो है, ओके, या आप अपने दम पे बने हो या फिर आपकी मतलब होता है ना आपके पास कोई पोजीशन है, ओके, आप खुद इंडिपेंडेंट हो, आपका खुद का बिजनेस हो सकता है, ये भी एनर्जीज दिख रहे हैं। आपके पार्टनर भी एक बिजनेसमैन हो सकते हैं, प्राइवेट जॉब्स में हो सकते हैं, एमएनसीज वगैरह में, ओके।
यहाँ पे एक्शन कार्ड है, ये पर्सन एक्शन लेंगे गाइस, आपकी तरफ आ रहे हैं ये पर्सन। ओके, अ, क्या 2024 से पहले पहले आपकी शादी हो जाएगी, ख़त्म होने से पहले पहले, ये भी देखेंगे हम लास्ट में। ओके, बाकी guys thank you so much जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाई थी। और यस, आपको अगर जो भी पर्सनल रीडिंग मिली है मुझे ज़रूर रिव्यूज शेयर करना गाइस, चाहे वो लव रिलेटेड आपने ली है, चाहे करियर, चाहे money, ओके, चाहे marriage रिलेटेड जिन्होंने भी ली है, तो ऑफ कोर्स मुझसे ज़रूर रिव्यू शेयर करना जब भी आपकी मैरिजेस हो जाएं उस टाइम में। ओके, क्योंकि मेरे को बहुत, अ, बार, मतलब मैंने अप-, खुद से बार बार जाके पूछा है बहुत सारे लोगों से और उनके वो विशेस फुलफिल हो चुकी हैं, उनकी वो श-, मतलब मैरिजेस हो चुकी हैं और उन्होंने मेरे को बताया भी नहीं, ओके, रिव्यू भी नहीं शेयर किया कि हम मैम को बता ही दें, काजल को बता ही दें हम जाके। सो एनीवेज यहाँ पे एक्शन आपके लिए आपके पार्टनर लेंगे। ओके, आपके लिए डोर टू स्पिरिट्स ओपन हो चुके हैं। आई थिंक ये पर्सन बहुत स्पिरिचुअल हो सकते हैं, दैट्स द रीज़न ये हो रहा है। ओके, और यस, पीसफुल एनवायरनमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है आपके पार्टनर के साथ। ओके, बहुत स्पिरिचुअल होने वाले हैं, भगवान को मानने वाले होंगे आपके पार्टनर। कहीं ना कहीं गाइस यहाँ पे ये भी है कि स्पिरिचुअलिटी के रास्ते पे ये चल रहे होंगे और आप भी स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल हो अगर, तो यस जोड़ी बहुत अच्छी चलेगी। ओके, कहीं ना कहीं आपका जो थर्ड आई चक्र है वो बहुत एक्टिव होता हुआ दिख रहा है। ओके, सो उसको एक्टिवेट करो। ओके, एंड यस अपने फ्यूचर की बातें आपको खुद ही पता चलने लग जाएंगी क्या हो रहा है क्या नहीं। ओके, बट हाँ समझना ज़रूरी है उन सब चीज़ों को। ओके, एंड यहाँ पे ये पर्सन आपसे लॉन्ग डिस्टेंस से हो सकते हैं। ओके, फॉरेन से हो सकते हैं, अलग स्टेट अलग रिलीजन हो सकता है, कुछ भी। ओके, बट हाँ यहाँ पे ये चीज़ें मुझे दिख रहा है कि यस जो भी आपके पार्टनर हैं वो फॉरेन से ही होने वाले हैं। ओके, सो यस आपके लिए 29 number, 11 number, 40 number, 4 number and also 42 number, 17 number, 8, 6 या फिर गाइस आपके लिए 32 नंबर भी इम्पोर्टेंट हो सकता है। ओके, मीन्स 5 नंबर। सो यहाँ पे आपके लिए बॉटम ऑफ डेक है कम्युनिटी। मैंने बोला ना उस पर्सन को अपनी कम्युनिटी में रहना पसंद है, उसको अपनी फैमिली के साथ रहना पसंद है। हाँ थोड़ा अकेला रहना पसंद है, बट वैसा नहीं कि हर टाइम ही अकेले बैठे रहे, नो। फैमिली के साथ एंजॉय करना, फैमिली के साथ घूमना, ठीक है। सो ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। 7 नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। ओके, यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है गाइस आपके जो कजन्स हैं, आपकी जो फैमिली है वो बहुत सपोर्टिव दिख रही है मुझे। ओके, आपकी marriage के रिगार्डिंग बहुत सपोर्टिव, चाहे वो आपकी विश के मुताबिक हो रही है चाहे नहीं, बट हाँ सपोर्टिव फैमिली है यहाँ पे उस पर्सन की भी और आपकी भी। सो यहाँ से गाइडेंस क्या है ये देख लेते हैं। ओके, सो कमांडर ऐसा शो कर रहे हैं कॉल टू एक्शन। मैंने एक्शन बोला ना, आपके पार्टनर एक्शन ले रहे हैं विद इन एट डेज, हो सकता है एट वीक्स। एट वीक्स का इस दिसंबर से पहले पहले ही हो जाएगा ख़त्म। तो ऑफकोर्स आपकी जो marriage है दो हज़ार चौबीस से पहले हो सकती है सेकेंड पाइल, बट हाँ चांसेस फिफ्टी फिफ्टी हैं। ओके, सो मुझे यहाँ पे फर्स्ट पाइल में भी नहीं दिखा है और सेकेंड पाइल में फिफ्टी फिफ्टी चांसेस दिख रहे हैं। ओके, uh, जो भी जो लोग चाहेंगे उनका हो भी जाएगा। ओके, और जो लोग नहीं चाहेंगे उनका नहीं होगा। ओके, सो यस, आपकी जो marriage है उसके रिगार्डिंग यहाँ एनर्जीज है, take charge, lead by example, walk your talk. So walk your talk guys. Okay, example की तरह लीड करो, एग्जाम्पल क्रिएट करो, ठीक है। सो यहाँ पे आपको यही बोला जा रहा है। एंड यस, कुटुमी आए हैं, क्लॉक ऑफ विजडम की एनर्जीज हैं। You already know the answer seek, so आपको पता है आपके क्वेश्चंस का आंसर क्या है, सो उनको आंसर करिए, ठीक है। And trust what you know, trust करो, ट्रस्ट रखो जो भी आपको पता है इस समय। Okay, see this first pile में भी सेम थर्ड कार्ड ही आया है इनका। सो, इनका मंत्र जो ग्रीन तारा माँ का होता है marriage के रिगार्डिंग, तो आप उसको भी चैंट कर सकते हो eleven time, one hundred eight time. So अगर आप न्यू हो चैनल पे तो गाइस रीडिंग को ना सब चैनल सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना, रीडिंग को लाइक कर देना। ओके, एंड पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, यहाँ पे गाइस आपको सुप्रीम प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जा रही है एंड आपको कहा भी जा रहा है यू आर प्रोटेक्टेड, कॉर्ड्स आपके लिए कट की जा रही हैं। ओके, एंड आपको ये भी कहा जा रहा है move beyond current challenges. So guys current challenges से आगे बढ़ने की कोशिश करिए। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज है गाइस। लास्ट कार्ड क्या है आपके लिए। सो यस, होप, ये पर्सन बहुत होपफुल रहते हैं, बहुत uh, इनके मन में रहता है कि यस मेरे साथ ये होगा तो होगा। love और प्यार, प्यार और एक्सेप्टेंस के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं। Okay, and love is yours, recognize your divine worth, choose loving thoughts. So I think आपके पार्टनर चूज कर रहे हैं लविंग थॉट्स। ओके, एंड यहाँ पे डिवाइन डायरेक्टर आपकी marriage का इज ऐसे ही नहीं होने, होने वाली। मैंने जैसे बोला ही था, four of five of wands card आया था, फोर ऑफ वॉन्ड्स मेरे मुंह से निकला तो आपकी शादी तो है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट। बट हाँ, यहाँ पे डिवाइन इंटरवेंशन जब करेगी ना तभी आपकी marriage है। जब भगवान कहेंगे कि अब शादी करनी है देन आपकी marriage होगी। ओके, और उससे पहले मुझे यहाँ नहीं दिख रहा है, बट यस आपके लिए देख लेती हूँ गाइज अपने छोटे स्मॉल से डेक से कि आपके लिए 2024 तक कब तक शादी हो सकती है, या फिर अगर नहीं होगी 2024 के ख़त्म होने तक, तो गाइस आपके लिए कौन सा और समय आ रहा है। सो एक साल का समय, बहुत पैशनेट एनर्जीज वाले पार्टनर आपकी तरफ आते हुए दिख रहे हैं विद इन 1 ईयर 2 ईयर। जो लोग चाहते हैं, अभी छोटी एज है, ठीक है, 2 साल का समय दिख रहा है। और यहाँ मदर ऑफ कप्स है। सो आपके जो पार्टनर है आपकी तरफ स्लोली स्लोली बहुत अच्छे से अपना कप लेके आया और आपने भी वो एक्सेप्ट किया है। ओके, मुझे वो दिख रहा है। ओके, सो एनीवेज गाइस, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading and I hope आपको पसंद आई हो एंड यस आपसे मैच हुई हो। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, take care, bye guys.